नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेश शुक्ला और मेरे चैनल Dr Jyotish में आपका स्वागत है। आप सभी लोग को दीपावली की शुभकामनाएँ। और दीपावली के अवसर पर मैं एक नया योग सिखाने जा रहा हूँ, महालक्ष्मी योग या लक्ष्मी योग। लक्ष्मी योग वैसे तो बहुत से हैं, तो ज़्यादातर मैं कोशिश करूँगा जो भी उससे योग बनते हैं वो मैं आपको सिखाता चलूँगा। मेन आपको भाव देखने हैं, इनको देखना रहता है। लक्ष्मी योग या जो भी बनते हैं मेनली आप इनको देखा करिए। ये जो भाव होते हैं एक दो तीन चार पाँच छः, कौन सा भाव किस चीज़ को इंगित करता है, और उसी से आज जो बनेंगे महालक्ष्मी योग। अगर ये महालक्ष्मी योग बन गया तो आदमी को या जातक को अंबानी या अडानी बनने में देर नहीं लगती है। बहुत अच्छा योग है, इसको आप सीखिए। <clears throat> जो योग हैं मेनली जो इसमें भाव हैं, उन भाव को देखना है आपको, बाकी कुछ नहीं देखना है। आपकी अपनी कुंडली में क्या भाव बन रहा है, उस भाव से रिलेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो मेनली महालक्ष्मी योग में चार भाव, चार घर देखने पड़ते हैं। पहला, दूसरा, नवा, ग्यारहवां, ये चार घर हैं। अगर चारों का रिलेशन किसी ना किसी तरह से एक दूसरे से हो जाए तो महालक्ष्मी योग बन जाता है या लक्ष्मी योग बन जाता है। रुपए की बारिश होती है। हाँ, इसमें पाप ग्रह या पुण्य ग्रह जब मिलते हैं तो उनका जो अपना असर होगा वो अलग होगा, लेकिन महालक्ष्मी योग बनने लगेगा। और जीवन पर्यंत, जीवन भर आपको पैसे की कोई भी समस्या नहीं होगी। ये आंशिक भी हो सकता है, यानी पहला, दूसरा, नवा, ग्यारहवां, सारों, सभी चारों का रिलेशन एक में ना हो पाए। हो सकता है किसी में पहले, पहले दूसरे का रिलेशन हो जाए, पहले और नौवें का रिलेशन हो जाए, पहले और ग्यारहवें का रिलेशन हो जाए, तो ये आंशिक हो। किसी में हो सकता है पहले दूसरे नौवें का रिलेशन हो जाए, ये भी आंशिक बनेगा। और यह हो सकता है कि पहले नौवें ग्यारहवें का रिलेशन हो जाए, तब भी आंशिक बनेगा। तब भी आप पैसों में ही खेलेंगे।
और कहीं चारों का रिलेशन हो जाए तो जिंदगी भर जो बाकी चीज़ें वो तो होंगी, लेकिन पैसे की समस्या आपको कभी नहीं होगी। जीवन पर्यंत आप पैसे में ही खेलेंगे और अकूत संपत्ति के मालिक बनेंगे। ये नहीं कि थोड़ा बहुत, अकूत अगर चारों का हो गया। रिलेशन हर तरह से हो सकता है। चलिए मैं दिखाता हूँ आपको, अपनी कुंडली में भाव देखने हैं। ये लग्न का स्वामी मान लीजिए बुध है, इसमें बुध है। सेकंड का स्वामी चंद्रमा, नवे का शनि, मंगल। मान लीजिए बुध यहाँ बैठ गया। अब मैं सबका रिलेशन करने जा रहा हूँ। वैसे तो ये हो सकता है चलिए कि चारों ही एक साथ बैठ जाएं कहीं पर भी, चारों घर में। एक तो तरीका ये हो सकता है कि चारों ही घर में, ये चारों किसी भी घर में बैठ जाएं, तब भी रिलेशन हो गया, रिलेशन बन गया ये। हाँ, आप कहेंगे कि बुध और मंगल का या शनि और चंद्रमा का ये जो इफेक्ट है ये असर अलग पड़ेगा, इसका अलग है, लेकिन ये महालक्ष्मी योग बन गया। दूसरा तरीका है, इसको आपने उतार लिया है। दूसरा तरीका, इसका इसका रिलेशन कर दिया हमने, ठीक है। इसका इसका भी रिलेशन हो गया, शनि की तीसरी तीसरी दृष्टि हो गई, चंद्रमा को यहाँ बैठा दिया, बुध को चाहे यहाँ किसी में बैठा सकते हैं आप, हम ये नहीं कह रहे हैं। ये रिलेशन बच गया तो मंगल को यहाँ ले आइए। ये आप रिलेशन किसी तरह से भी बना सकते हैं। ये कॉम्बिनेशन बहुत तरह से बन सकता है, बहुत तरह से कॉम्बिनेशन बन सकता है। इसको भी मैं यहाँ से हटाने जा रहा हूँ। ये कॉम्बिनेशन बनते जा रहे हैं। परिवर्तन का बना सकते हैं हम। चंद्रमा को यहाँ ले आए, शनि को यहाँ ले आए। हर तरह से कॉम्बिनेशन बन सकते हैं।
इसमें चारों का एक जैसा नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी आंशिक बन रहा है। चारों जब एक साथ रिलेशन में आ जाएँगे, चाहे वो परिवर्तन का हो, चाहे वो एक दूसरे के घरों में बैठे हों, चाहे एक दूसरे पे दृष्टि डाल रहे हों, महालक्ष्मी योग बनेगा ही बनेगा। तो ये था इतना सही दीपावली के शुभ अवसर पर एक महालक्ष्मी योग का सिखाने का आपको, मुझको, कि मैं आपको एक महालक्ष्मी, केवल आपको चार घर देखने हैं, ये चार भाव देखने हैं, पहला, दूसरा, नवा और ग्यारहवां, ये चार भाव को देखना है। इन चार भाव से ही सारे के सारे योग बनेंगे। एक वीडियो में दरिद्र योग में किसी ने पूछा था कि सर ग्यारहवें, ग्यारहवें का स्वामी छः आठ बारह में, ग्यारहवां मैंने कहा है ग्यारहवां शामिल नहीं होगा, दरिद्र योग में ग्यारहवां शामिल नहीं होता है। बहुत से एस्ट्रोलॉजर इसको शामिल करते हैं, इसको शामिल मत करिए। ग्यारहवां नहीं है, वो आय का स्थान है, धन संचय का सेकंड स्थान है, भाग्य का स्थान ये है, ये धन संचय का होता है। तो इतना था महालक्ष्मी योग, और इसी के साथ मुझको विदा दीजिए। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। नमस्कार।